Now we are going to discuss expected learning outcomes for the world around us. भाई जिस दुनिया में बच्चों ने रहना है उसके बारे में भी तो सीखना है। तो अब यहाँ पे भी कुछ कॉम्पिटेंसीज हैं जिनकी मदद से आप उनमें ये महारत पैदा कर सकते हैं कि वो अपनी दुनिया के इर्द गिर्द के हालात को जान पाएँ और फिर उसके मुताबिक अपने आप को मैनेज करें। पहली कॉम्पिटेंसी तो ये है कि children will develop an understanding of how families are important and talk about their family history. ठीक है, उनके वालिदैन कौन हैं, उनके सिबलिंग्स कौन हैं, वो कहाँ रहते हैं, वो किस तरह के हैं, वो कौन कौन सा काम करते हैं, अब्बा क्या काम करते हैं, अम्मी क्या काम करती हैं, और फिर ये कि वो अपने हालात के बारे में किस इलाके में रहते हैं। ख़ास तौर पे इस उम्र में बच्चों को अपने एड्रेस का पता होना चाहिए और ये सारी चीज़ें जो उनके इर्द गिर्द हैं। फिर हम देखते हैं कि children will develop an understanding of the people and places around them. अब जब वो बच्चा जो हमारा सबसे अंदर का एक माहौल होता है, उसके घर का, जहाँ उसके वालिदैन हैं, दादा दादी है, नाना नानी है, उसके सिबलिंग्स हैं, वहाँ से निकल कर वो फिर अपने इर्द गिर्द के माहौल में, मोहल्ले में आता है, अपने हमसाए के बारे में जानता है, जो प्ले पार्क है वहाँ पे जाता है, पार्क में बहुत से बच्चे हैं उसके हम उम्र हैं, उनके बारे में जानता है। फिर कुछ छोटे मोटे जानवर जैसे पेट्स होते हैं वो भी हमारे इर्द गिर्द होते हैं, बिल्ली है, कुत्ता है, गाय है, भैंस है, बकरी है, तो वो जानवर क्या उसके लिए क्या कर सकते हैं और वो जानवर में क्यों दिलचस्पी ले। और फिर ये कि जब वो स्कूल में जाता है तो स्कूल का क्या एनवायरनमेंट है, स्कूल का क्या माहौल है, वहाँ के असातिज़ा उसके लिए क्या हैसियत रखते हैं, वहाँ एडमिनिस्ट्रेशन किस तरह से की जाती है, कुछ असूल, कुछ ज़ाब्ते उसको अपने ख़ानदान और इर्द गिर्द के लोगों के बारे में पता होना चाहिए। फिर children will recognize the plants and animals in their environment and explore their basic features and habitat. तो अब उसकी ये भी ज़रूरत है कि वो थोड़ा और बाहर निकले, खुली फ़िज़ा में, खेतों में, जंगलात में, जहाँ कहीं नेचर है, जहाँ मट्टी है, जहाँ पानी है, वो वहाँ जाए और देखे कि दुनिया के अंदर क्या हो रहा है। छोटे छोटे जो अल्लाह ताला के बनाए हुए कीड़े मकोड़े हैं, जानवर हैं, कहाँ रहते हैं, ज़िंदगी कैसे गुजारते हैं, और जितनी भी ज़िंदा चीज़ें हैं उनके साथ उसकी एक एफिलिएशन बननी चाहिए कि भाई जैसे हम जिसको कहते हैं लिविंग थिंग्स, तो लिविंग थिंग्स जितने भी हैं उनके साथ उसकी एफिलिएशन बननी चाहिए और उसकी एक कदर बननी चाहिए कि जिस तरह से वो अपने लिए अपने खाने पीने और अपने प्रोटेक्शन का ख्याल रखता है, इस तरह से वो अपने इर्द गिर्द में जो अल्लाह की बनाई हुई दूसरी मखलूक़ात हैं उनका भी वो ख्याल रखे और उनके हैबिटेट के बारे में भी जाने। फिर हम ये देखते हैं कि children will observe the weather and develop an understanding of the seasons and other significance to people. अब देखिए, अब सीजन्स के बारे में भी बच्चे को पता होना चाहिए। उसके जहन में छोटे छोटे सवाल उठते हैं ना, सर्दी क्यों है, गर्मी क्यों है, बारिश क्यों आ रही है, बादल क्यों है, बादल होगा तो क्या होगा, बहुत गर्मी होगी तो वो अपने आप को कैसे बचा सकता है, या कहीं उसके इर्द गिर्द जिस तरह का भी माहौल या मौसम होता है, तो बच्चों के जहन में आ, मौसम के बारे में छोटे छोटे इब्तदाई ख़यालात बताने, इब्तदाई मालूमात बतानी ज़रूरी हैं, ताकि वो उनको समझ सकें और अपना मखसूस बचाव कर सकें, और ये कि उनको कुछ चीज़ अजनबी ना लगे, मतलब वो घबरा ना जाएं कि अचानक उनके साथ क्या हो गया। तो अगर बारिश है तो बारिश का जो सर्कल है वो हल्के फुल्के उनको बताया जा सकता है। धूप है तो धूप कब नुकसानदेह होती है, कब बच्चों के लिए अच्छी होती है, कितना वो धूप में निकल सकते हैं। फिर ये कि उनके इर्द गिर्द के अंदर जो भी मौसमियाती चेंजेस आ रहे हैं, जैसे हमने सस्टेनेबल गोल्स की बात की तो उसमें एक बात तो ये भी है ना कि हम अपनी जो दुनिया है इसके वसाइल या रिसोर्सेज को ज़ाया नहीं करेंगे। तो बच्चों को ये बताना भी ज़रूरी है कि भाई आप अपने इर्द गिर्द वसाइल की किस तरह से हिफाजत कर सकते हैं, कैसे उनकी कदर कर सकते हैं। फिर ये कि children will develop a caring attitude towards the environment. तो फिर अगर उनको ख़बर होगी कि लिविंग थिंग्स हमारे इर्द गिर्द कैसी हैं, पौधों की क्या अहमियत है, दरख्तों की क्या अहमियत है, और ये कि और तो और जो आपके इर्द गिर्द बेजान मटीरियल है उसकी भी तो हिफाजत करनी होती है। ये तो नहीं कि कोई बच्चा अपने घर की हर चीज़ तोड़ देगा या स्कूल की हर चीज़ तोड़ देगा, तो उसके बारे में भी उसको पता होना चाहिए कि जितने भी वसाइल या चीज़ें हैं उनकी अहमियत है और उनको बिला वजह ना हम ख़राब कर सकते हैं, ना हम उनको तोड़ सकते हैं, क्योंकि वो वैल्यूएबल हैं। ठीक है। फिर ये कि children will recognize and sorry children will develop a caring attitude and then children will recognize and identify natural resources and physical features of earth. अब देखिए, जैसे मैंने अर्ज़ किया कि चूँकि हम ज़मीन के बासी हैं, तो जो बच्चा यहाँ पैदा होता है, जो अपने सारे वसाइल इसी ज़मीन से हासिल करता है, उसके जहन में बचपन से ही ये बात डालना ज़रूरी है कि वो उन वसाइल का किस तरह से ध्यान करे और किस तरह से उनकी कदर करे, ताकि आने वाले दिनों में वो एक ज़िम्मेदार शहरी बने और इस ज़मीन को कम से कम नुकसान पहुँचाने वाला इंसान बने।